जिस लालू यादव ने अपने सनक और अपने हनक से सत्ता की चाबी हमेशा अपने जेब में रखी, आज उन्हीं के सुपुत्र आज डर कर राजनीति कर रहे हैं। तब लग रहा है कि लालू यादव ने अपना गुण क्या अपने बेटों में नहीं दिया है। जिस लालू यादव ने अपने ठसक के दम पर यह साबित किया कि हमसे बड़ा नेता बिहार में ना पैदा हुआ है ना पैदा होगा, उनका बेटा अगर डर डर कर राजनीति करेगा, एकदम डरपोक जैसा बिहेव करेगा, तो सोचिए कि आरजेडी के कार्यकर्ताओं पर क्या असर पड़ेगा। जिस लालू यादव को साइकिल पर बैठकर, रिक्शा पर बैठकर राजभवन जाने में डर नहीं लगता था, उनका बेटा एक Nitish Kumar से डरकर यह कह रहा है कि भाई साहब हमको तो सीएम बनने का हड़बड़ी नहीं है, लेकिन सच ये है कि tejashwi yadav की पार्टी ने ही Nitish Kumar को मुख्यमंत्री बनने के काबिल बनाकर रखा है। तब सवाल उठता है, सवाल उस lalu prasad yadav की राजनीति पर जिस लालू यादव ने हमेशा यह साबित किया कि हम सत्ता में रहे या ना रहे हम डरते नहीं हैं, लेकिन आज tejashwi yadav का यह डर बता रहा है कि लालू यादव वाला जमाना तो चला गया भाई साहब। लालू यादव वो नाम जिसने राजनीति को परिभाषित किया तो अपने हिसाब से, वो नाम जिसने बताया कि देखिए अगर हम राजनीति करेंगे तो अपनी शर्तों पर करेंगे, चाहे हमारे पास सीटें हो चाहे हमारे पास सीटें ना हो। लेकिन जब आप वो पीछे मुड़कर देखेंगे तो tejashwi yadav के पास से लालू यादव की राजनीतिक यात्रा आपको एकदम से धुंधली नजर आएगी। वो लालू यादव अपने बेटे को ये सब क्यों नहीं सिखा पाए, इस पर आज प्रश्न चिन्ह लग चुका है। Tejashwi प्रसाद यादव कहीं जाते हैं और जब पत्रकार उनसे पूछते हैं कि भाई साहब आपको ठग लिया गया है क्या, तब tejashwi yadav कहते हैं कि हमको सीएम बनने का कोई हड़बड़ी नहीं है। राजनीतिक विश्लेषक और वो लोग जो राजनीति समझते हैं वो जानते हैं कि tejashwi yadav सीएम बन जाने चाहिए, क्योंकि tejashwi yadav के कंधे पर पैर रखकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar सीएम बने हुए हैं। बहरहाल इस वीडियो में हम इसी बात की चर्चा करेंगे कि आखिर लालू का लाल डर डर कर राजनीति क्यों कर रहा है और वो लड़का जिसको सीएम होना चाहिए वो डेप्यूटी सीएम क्यों बना हुआ है। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आप आधे किराए में पूरा बिहार घूम लेंगे। बहरहाल लौटते हैं अब lalu prasad yadav और tejashwi prasad yadav पर। वो tejashwi yadav जब पत्रकारों के बीच पहुंचते हैं तो पत्रकार उनसे पूछते हैं कि भाई साहब आप मुख्यमंत्री कब बनेंगे और क्या आपको Nitish Kumar ने धोखा दिया है। tejashwi yadav एकदम अचंभित सा चेहरा बनाए हुए पत्रकारों को कहते हैं कि नहीं, हमको सीएम बनने का कोई हड़बड़ी नहीं है, हमको तो 2024 में भाजपा को भगाना है, हम बड़े विजन पर काम कर रहे हैं। और ये बयान सुनने के बाद याद आती है उस सनक और हनक वाले lalu prasad yadav की। वो lalu prasad yadav जो सीटें कम रहने के बावजूद पान खाकर सीना चौड़ा करके चलते थे और कहते थे कि विरोधी आज भी हमसे डरता है।
क्या आखिर ऐसी क्या मजबूरी आ गई कि लालू के बेटे एकदम से डर कर राजनीति कर रहे हैं और जो Nitish Kumar के खिलाफ lalu prasad yadav ने हमेशा बगावत की, उन्नीस सौ चौरानवे के बाद जिस Nitish Kumar ने लालू को बेइज्जत किया, आज उन्हीं के बेटे उनके सामने क्यों बिछे हुए हैं? क्या Nitish Kumar के सामने tejashwi yadav की कोई मजबूरी है या tejashwi yadav जानते हैं कि अगर हमको सीएम कोई बना सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ Nitish Kumar हैं? lalu yadav जिस तरीके से राजनीति करते थे, उस स्कूल में ये नहीं सिखाया गया है कि आपके पास किसी पार्टी से डबल सीटें हों लेकिन आप उसको मुख्यमंत्री बनाकर रखिए, उसका ताना सहिए, उसके हिसाब से सरकार चलाइए और वो जो कह रहा है उसके बात को मानिए। राजनीतिक विश्लेषक, राजनीतिक पंडित और आम लोग भी सोचने को मजबूर हैं कि आखिर tejashwi yadav क्यों ये सब कर रहे हैं। क्या वाकई में सिर्फ यही वजह है कि भाजपा को वो भगाना चाहते हैं और इसीलिए जदयू के साथ मिलकर रहना जरूरी है, या फिर वजह यह भी है कि tejashwi yadav lalu yadav के इतना बड़े दिल के नहीं हैं, हिम्मत वाले नहीं हैं कि अकेले लड़कर सत्ता संभालें और सोशल इंजीनियरिंग का एक बड़ा मिसाल पेश कर दें। lalu prasad yadav सत्ता में नहीं है, लेकिन lalu prasad yadav की प्रासंगिकता आज भी बिहार की राजनीति में उतना ही है, लेकिन उनके बेटे उनके विपरीत काम कर रहे हैं और पत्रकारों को कह रहे हैं कि हमको सीएम बनने का हड़बड़ी नहीं है। अगर आप इसके तह तक जाएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि tejashwi yadav एकदम से डर चुके हैं। वो tejashwi yadav जो Nitish Kumar के सामने बिछे हुए हैं, बिल्कुल नहीं लगते कि lalu yadav से उन्होंने राजनीति का गुण सीखा है। और वो lalu yadav जो डरते नहीं थे, कहीं भी खड़े होकर बेबाक कुछ भी बोलते थे, उसी के विपरीत उन्हीं के बेटे tejashwi yadav एकदम शांत स्वभाव से Nitish Kumar को डिफेंड करते हैं और ये बोलने से डरते हैं कि हमको धोखा दिया गया है। tejashwi yadav बिहार के मुख्यमंत्री अब कब बनेंगे इसके बारे में किसी को पता नहीं है, लेकिन मामला को शांत करने के लिए tejashwi yadav ने एक सॉफ्ट सा बयान दे दिया है कि हमको कोई हड़बड़ी नहीं है। और अब इस बात पर चर्चाएं शुरू हो गई हैं कि जिसका बाप हनक और सनक की राजनीति बिहार में करता था, राजनीति को अपने हिसाब से परिभाषित किया, उनका बेटा आज ये इतना डर डर कर राजनीति क्यों कर रहा है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।